UPSC सिविल सेवा परीक्षा देश की सबसे कठिन परीक्षा मानी जाती है। इस परीक्षा में प्री, मेंस और इंटरव्यू तीन चरण होते हैं। UPSC के इंटरव्यू को सबसे कठिन माना जाता है। UPSC interview में ऐसे सवाल UPSC interview questions पूछे जाते हैं जिनके जवाब देने में उम्मीदवार का सर चकरा जाता है और यही कारण है कि UPSC को पहले ही प्रयास में पास करना बहुत मुश्किल है। इंटरव्यू पैनल में बैठे एक्सपर्ट उम्मीदवार की जनरल नॉलेज से लेकर तार्किक क्षमता तक को परखने के लिए कई तरह के सवाल पूछते हैं। आज हम आपके लिए कुछ सवाल लेकर आए हैं जो इंटरव्यू में पूछे जा सकते हैं। इस चैनल पर न्यू है तो चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और अपने फ्रेंडों के पास शेयर करिए। आइए देखते हैं हम अपना सवाल। सवाल नंबर एक, आप कच्चे अंडे को बिना तोड़े कंक्रीट के फर्श पर कैसे गिरा सकते हैं? जवाब, कंक्रीट के फर्श को तोड़ना बहुत कठिन होता है। सवाल दो, आधा सेब कैसा दिखता है? जवाब, दूसरे आधे सेब की तरह। सवाल तीन, एक हत्यारे को मौत की सजा दी जाती है। उसे तीन कमरों में से किसी एक को चुनना है। पहला कमरा आग से भरा है, दूसरा कमरा बंदूकों के साथ हथियारों से भरा हुआ है और तीसरा कमरा शेरों से भरा है जिन्होंने तीन साल से कुछ नहीं खाया है। उसके लिए कौन सा कमरा सबसे सुरक्षित है? जवाब, तीसरा कमरा। जिन शेरों ने तीन साल से कुछ नहीं खाया है वे मर चुके हैं। सवाल चार, वो कौन सा चीज़ है जो हर चीज़ का स्वाद जीभ से नहीं अपने पैरों से लेता है? जवाब, तितली। सवाल पाँच, मनुष्य के शरीर का कौन सा अंग है जो हर दो महीने में बदलता रहता है? जवाब, आईब्रो यानी भौहें। सवाल छह, ऐसा कौन सा जीव है जिसका सर कट जाने के बाद भी वह कई दिनों तक जिंदा रह सकता है? जवाब, कॉकरोच। सवाल सात, इंडिया का सबसे महंगा शहर कौन सा है? जवाब, मुंबई। सवाल आठ, पेट्रोल पंप पर कैसे कपड़े नहीं पहनने चाहिए? जवाब, सिंथेटिक। सवाल नौ, रेलवे में लगे बोर्ड का क्या मतलब है? उत्तर, के जहां बोर्ड लगे होते हैं वहां चालक को हॉर्न बजाना पड़ता है। सवाल दस, ऐसा क्या है जो समंदर में होता है और आपके घर में रहता है? जवाब, नमक। सवाल ग्यारह, ऐसी चीज का नाम बताएं जिसकी कोई परछाई नहीं होती है। जवाब, सड़क। सवाल बारह, कौन सा जीव पानी में रहते हुए भी पानी नहीं पीता है? जवाब, मेढक। सवाल तेरह, किस ग्रह के पास दो चांद हैं? जवाब, मंगल। सवाल चौदह, रेल टिकट में डब्ल्यू एल का क्या मतलब होता है?
जवाब, वेटिंग लिस्ट। सवाल पंद्रह, पाकिस्तान कब आज़ाद हुआ? जवाब, चौदह अगस्त उन्नीस हज़ार चार सौ इकहत्तर। सवाल सोलह, अगर नीले समुद्र में एक लाल रंग का पत्थर डाला जाए तो क्या होगा? जवाब, पत्थर गीला हो जाएगा और डूब जाएगा। सवाल सत्रह, ऐसा क्या है जो जिसका है सिर्फ वही देख सकता है और केवल एक बार देख सकता है? जवाब, सोते हुए सपना। सवाल अठारह, दुनिया के किस देश के पास सबसे ज्यादा परमाणु हथियार हैं? जवाब, रूस। सवाल उन्नीस, गाय दूध देती है और मुर्गी अंडा देती है, लेकिन ऐसा कौन है जो दोनों देता है? जवाब, दुकानदार, जो अंडा और दूध दोनों रखता है। सवाल बीस, वह कौन सी चीज़ है जो पूरे महीने में एक बार आती है और 24 घंटे पूरे होने पर चली जाती है? इस सवाल का जवाब कमेंट करके आपको देना है। वीडियो आप कैसा लगा है कमेंट करके ज़रूर बताएं और इस तरह के वीडियोस पाने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करिए, लाइक करें, शेयर करें अपने फ्रेंडों के पास। तब तक जय हिंद।